बरसात के मौसम में बहुत हैवी नाश्ता करने का मन नहीं करता है। ऐसा लगता है कि कुछ ऐसा बनाया जाए जो टेस्टी भी हो और हेल्दी भी हो और पसंद भी आए सभी को। आज मैं ऐसे ही नाश्ता की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। मूंग हमारे सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है, तो एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी है। और यदि मेरा ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने क्या किया, एक डब्बा साबुत हरी मूंग ली थी, जिसे धोकर चार घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। मूंग अच्छे से फूल चुके हैं, इसे पानी से निकालकर मिक्सी के जार में डाल देना है। इसमें चार हरी मिर्च और एक टुकड़ा अदरक डाल देंगे। अब इसमें एक कटोरी सूजी डालेंगे और आधा कटोरी यदि खट्टा दही है तो आधा कटोरी, और खट्टा दही नहीं है तो एक कटोरी इसमें दही डाल देंगे। अब इसमें उसी कटोरी से आधा कटोरी पानी डालेंगे और इसे पीस लेंगे। इसे बारीक पीसेंगे, पानी ज़्यादा नहीं डालेंगे। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। इसमें स्वादानुसार नमक डालेंगे और एक चम्मच इसमें इनो डालेंगे। इनो डालकर इसमें पानी डालकर एक्टिवेट कर देंगे। अब इसे चम्मच से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दो चम्मच इसमें तेल डालेंगे। तेल डालने से सॉफ्ट बनेंगे इडली। अब इडली स्टैंड में तेल से इसे ग्रीस कर लेंगे। अब इसमें थोड़े-थोड़े करके बैटर को डालेंगे। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं चटनी से, बहुत अच्छा लगता है खाने में। अब पानी गरम हो गया है, अब इसमें इडली स्टैंड लगाकर इसे ढक देंगे।
दस मिनट हाई फ्लेम पर इसे स्टीम करेंगे। ये देखिए फूला फूला कितना अच्छा बना है इडली। मूवी मूंग का जो हेल्दी भी है और टेस्टी भी लगेगा खाने में। अब ठंडा होने पर इसे निकाल लेंगे। अब एक पैन में तेल डालेंगे। करीब ये पाँच चम्मच तेल है, इसमें राई डालेंगे और एक चम्मच राई और एक चम्मच इसमें उजला तिल डालेंगे। करी पत्ता डालकर इसे चला लेंगे। अब इसमें एक बा, एक प्याज डालेंगे। इसे बारीक मैंने कट कर लिया था। अब इसे अच्छी तरह से चलाएंगे। इसमें ये तीन लहसुन है, इसे भी मैंने बारीक काट लिया था, इसको भी इसमें डाल देंगे। यदि आप लहसुन नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप कर दीजिएगा, लेकिन लहसुन डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसका खुशबू सचमुच बहुत अच्छा आ रहा है। प्याज, लहसुन और करी पत्ता तीनों का खुशबू बहुत ही अच्छा आता है। अब इसमें एक टमाटर कट करके डालेंगे। अब ये देखिए इडली कितना अच्छा बना है। अब इसे कट कर लेंगे, चार टुकड़े में इसे काट लेंगे। इस तरह से चार टुकड़ा में इसे काट लेंगे। सारे इडली को चार टुकड़ों में काट लेंगे। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर डालकर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, क्योंकि उसमें मूंग में भी थोड़े से नमक डाले थे, इसलिए इसमें भी थोड़े से नमक डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। अब सारे इडली को इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से इसे मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। सभी को इस तरह से मिक्स करके इन्हें भूनेंगे। थोड़ा इसमें थोड़ा सा इस भूनने पर क्रिस्पी लगता है तो ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में।
और इसमें आधा नींबू का रस डालेंगे और अच्छी तरह से इसे भी चलाकर मिक्स कर देंगे। ये देखिए, हमारा मूंग का इडली बनकर तैयार है। अब इसे एक प्लेट में निकालकर गर्मा गर्म सर्व करेंगे। सचमुच बहुत टेस्टी लगता है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि ये कैसा लगा ये मेरा recipe. सचमुच देखिए कितना सुंदर लग रहा है और कलर भी कितना सुंदर आया है। इसे बच्चे के लंच में भी आप दे सकते हैं। मैं सप्ताह में इसे दो बार ज़रूर बनाती हूँ क्योंकि ये मूंग का है। मूंग हमारे सेहत के लिए कितना अच्छा है ये आप भी जानते हैं। तो इसे आप लोग गर्मा गर्म इंजॉय कीजिए, बनाइए, खाइए, खिलाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए recipe के साथ।
Yeah.